हाई प्रेंड्स मैं डाक्टर जी क्रिष्णा टार्गेट भी था लोग की सानलाइन प्लेटफर्म पे आप लोगों का अफ्ननत करता हूं और आशा करता हूं अपनी बेहतरी के लिए हर शंबह प्रयास कर रहे होंगे और हम लोग इस मंच पे आए हैं इसलिए कि जो दिकते होती हैं टीजीटी पीजीटी में वह गलतियां नहों और बार बार इस बात को मैं कहता हूं कि हम लोग आउतारी पुरुस नहीं है यह जीव जो समय को भूना लिया जो समय पर अपनी नाम की मुहर लगा लिया कल उसके नाम की गुज इस जमाने में गुजेगी लेकिन इसके लिए आप लोगों को एक मजबूत रणनी दी दूरदर्शिता के साथ सही एक स्ट्रेटिजी के साथ आपको आगे बढ़ना होगा इन ही सारे बिंदूओं पर मैं आप लोगों के समस्थ समक्ष उपस्थित हूँ और दो तरह की पढ़ाई पढ़नी चाहिए जैसे हम लोग अगर कोई बात कर रहे हैं तो उसमें हम लोग जिस टॉपिक को उठाएं डीप तक पहुँचें लेकिन उसको हरिजन्टल भी आपको क्या करना पड़ेगा एक दूसरी के साथ कनेक्ट करते हुए उन बातों को समस्थना होगा इन ही संदर्भों पर हम लोग चर्शा करेंगे और आप लोगों का टापिक होगा मौरे राजवन्ष मौरे राजवन्ष से मान के चलिए चाहे टीजिटी हो चाहे पीजिटी हो तीन चार क्वेस्टन्स जरूर पूछे जाएंगे और सबसे बड़ा टापिक भी है और प्रसाशन से संबंधित चाहे अभिलेखों से संबंधित या उनकी राजनित से संबंधित जब बाते उड़ती हैं तो हम उन प्रस्णों को जब तक नहीं समझेंगे तब तक करना बहुत मुश्किल होगा इनी संधर्वों पे हम लोग आके बात करते हैं और आप देखेंगे बिटा मौरे राजिवन्ष मौरे राजिवन्ष हम लोग 322 इसा पूरों से हम लोग बात करेंगे बिटा और 279 इसा पूरों माने जब हम लोग अशोक को शिंगहाशन पर बैठा लेते हैं तब तक हम लोग बात करते हैं और इसमें चंद्रगुप्त मौरे की बात होती है चंद्रगुप्त मौरे के बात होती है चंद्रगुप्त मौरे के बात हम लोग बिंदुशार की बात करते हैं और बिंदुशार के बात हम लोग बिंदुशार के पुत्र अशोक की बात करते हैं इसमें हम लोगों को सबसे महत्पूर्ण आयाम देखना होता है अभिलेख अभिलेख और प्रशाशन प्रशाशन क्योंकि भारत में प्रशाशन की सुरुवात उत्तरवैदिक काल से माना जाता है और ये भी आप कह सकते हैं कि लिखित प्रशाशन हम लोगों को यहां से देखने को मिलते हैं और ये सब कुछ देखने को कहां मिलता है या तो प्रश्तरों पर और या तो अर्थ शास्त्र में अर्थ सास्त्र में और अर्थ सास्त्र भले अर्थ सास्त्र नाम हो लेकिन इसके कई बिंदू हैं इसमें दंड विधान भी है इसमें दर्शन भी है इसमें प्रशाशन भी है इसमें राजनीत भी है बहुत सारे बिंदू हैं अर्थ सास्त्र में इसलिए ये भी कहा जाता है भारत में कोई राजनित साश्त्र की पुस्तक नहीं थी इसका एक वज़ा भी है कि हम लोगों के हाँ विटा जो समाच है इसी में धर्म भी है और यहाँ पर धर्म नैतिक्ता को माना जाता है नैतिक्ता आदर्श तो यह इतना एक दूसरे से गुथा हुआ है कि हम सोचते हैं या यूरोप के लोग सोचते हैं कि उनके हिसाब से सारी ब्योस्थाएं हो राजनीत की जब बात हो तो किवल राजनीत की ही बात हो राजनीत की बात हो और व्यक्ति की बात हो शाध्य की बात हो शाधन की बात हो तो भारत की परंपरा जो रही है और यूरोप की जो परंपरा रही है वह अलग-अलग है हम यूरोप की ब्यौस्था पर ब्यौस्थित होके हिंदुस्तान की ब्यौस्था काध्यन नहीं कर सकते हैं क्योंकि जितने भी राजनित की बाते हैं, इतिहस की बाते हैं, धर्मिंकी बाते हैं अगर बहुत गौर किया जाए तो उनकी नियू हिंदुस्तान है, भारत है प्लेटों में भी देखते हैं कि अगर उसने समाज में वर्ग की बात की है आदर्श की अगर बात की है तो वह कहीं न कहीं इसी अर्थ सास्त्र की देन है वह कहीं न कहीं भारत के वेदों के जो वर्ग की आदर्श ब्यवस्थाएं हैं वर्णा स्रम की आदर्श ब्यवस्थाएं हैं उस सैली को कहीं न कहीं यूरूप एथिंस यूनान ने एडाप्ट करने की कोशिस किया है और आप लोगों ने देखा होगा कि प्लूटो जो अरस्तू का शिष्य था, सुकरात का शिष्य था, सुकरात को बिश्पान करना पड़ा, इससे वह परिशान होकर जो राज परिवार का था, कभी वह राजनेता बनता, आज गुरू की मृत्तों ने उसे हिला कर रख दिया है, इस बेचाइन मन को कहीं न कहीं शांती को अस्थापित करने के लिए हिंदोस्तान की तरफ पे रुख करते हैं, तो हम लोग उधर न जाके, हम लोग अपने इतिहास के उन मापदंडों पे आएंगे, तो यह संसार है, समाज है, दुनिया है, और इतिहास और दर्शन हर बिशय की जननी माने जाते हैं, और हम लोग अभिलेक की बात करते हैं, तो हम लोग चंद्रगुप्त मौरे से ही उठाना शुरू कर देंगे, और आप देखेंगे बेटा, कि चंद्रगुप्त मौरे के समय, बंगाल से, और महास्थान जिसको कहा जाता है, महास्थान, और सोहगवरा, यह बंगाल में है, तो यह आपके गुरखपुर में है, और इसने एक गिरिनार पहाड़ी है, सौरास्ट में, गुजरात में, वहाँ पर इसने शुदर्शन जील बनवाया था, शुदर्शन जील बनवाया था, और इस सुदर्शन जील से संबंधित तीन राजवन्स हैं, मौर्य, शक और गुप्त, और मौर्य से संबंधित दो लोग हैं, चंद्रगुप्त मौर्य, जिसने इस गिरिनार पहाड़ी पर सुदर्शन जील का निर्माण करवाया, इस सुदर्शन जील में पाल्शनी और शिक्ता दो नदियां थी, जिनके जल को एक जगह सिंचित करके बाद बनवाके, पूरे गुजरात का भरण पोशन होता था, चंद्रगुप्त मौर्य, और यहीं पर आपके अशुक के समय, इसमें दरार पर जाने के वज़ा से, और बाद में आप देखेंगे रुद्रदामन, रुद्रदामन, रुद्रदामन ने संस्कृत में, पहले क्या होता था, प्राकृत में, पाली में, लोग अपनी बातों को शीलाओं पर लिखवा देते थे, लेकिन कहा जाता है, प्राकृत के समुंद्र में, यही एक ऐसा अभिलेख है, जो टापू के रूप में जाना जाता है, माने अगर कहा जाए कि प्रथम संस्कृत का लेख कौन सा है, तो रुद्रदामन का लेख है, और रुद्रदामन आप जानते ही हैं, यह बिदेशी है, कार्दमक साखा से संबंधी थे, छाहरात वंस से संबंधी थे, और एक चस्टन था, उसी का एक बेटा था जैदामन, जैदामन का पुत्र था रुद्रदामन, और बाद में इनके वंसजों से भी संबंध होगा आपके गुप्तों से, सातवाहनों से, तो वहाँ पर भी कहीं न कहीं हम इन लोगों को ले के चलते हैं, लेकिन एक प्रमुख था और इसके मन में क्या था इस समाज के लिए कुछ कर जाने का, तो चंदगुप्त मौरे ने भ भले करवाया, लेकिन रुद्रदामन ने इस पर लेख लिखवाया, तो भले चंदगुप्त मौरे के समय लेख नहीं लिखे गए, लेकिन यह ऐसा लेख है, जो चंदगुप्त मौरे और अशोक माने बाबा और पोते का एक साथ निरूपन मिलता है, यह पहला ऐसा अभी ल लेते हैं, तो यह हमारे लिए बहुत, तो हमने एक बात बताया था, कि हम लोग सब्जेक्ट की गहराई में, डिप में भी जाएंगे, और हम लोग हारिजन्टल भी जाएंगे, हम लोग वर्टिकल भी जाएंगे, और हारिजन्टल भी जाएंगे, हारिजन्टल क्या होता है या बताता है कि कितनी समझ है आपके सब्जेक्ट से और इस तरह का अगर आप अपने में क्वालिटी अगर डबलप नहीं करते हैं तो बड़ा एक्जाम निकालना मुश्किल है और TGT, PGT, आगे असिस्टेंट प्रोफेशर्स तो यही एक ऐसा दर्वाजा है कि जहाँ पर प्रोफेश करते ही आगे की दर्वाजे आटोमेटिकली खुलने लगते हैं तो आपको बड़ी संजिदगी के साथ अपने समय को एक दिशा देनी होगी और अपना लक्ष सुनिश्चित करना होगा कि हमको जाना कहा है और आप एक बात याद रखेगा प्रतिस्पर्धा बढ़ती जाएगी यह कम नहीं होगी और सोसल मेडिया ने इस प्रतिस्पर्धा को और क्रिटिकल बनाएगा तो आपको तमाम सोसल मेडिया पर पहुंचने और निर्णे लेने यह दोनों दायत्तों का निर्वहन आपको करना होगा यह जीवन आपका है कि इस वर ने आपके पास मस्तस्क दिया है दो पैर दिया है एक समझ दिया है नेनए आपके हाथ में है कि अपना यह अमुल्य जीवन किस गुरु के हाथ सौपना पशंद करेंगे किस संस्था किस साथ अपना संबंध बनाना हित कर समझेंगे यह निर्णे आप पे है और यही माध्यम है पब्लिक मेडिया के जहाँ पे हम अपनी बात आप तक रखने का साधन ढोड़ते हैं लेकिन साधन आपका होगा शाध है आपका होगा तो साधन की से अपना माध्यम की से बनाएंगे यह responsibility आपकी है हम लोग अगले points पे चलेंगे और जब गुप्तों के काल में कितने वंस की हम लोगों ने बात किया होगा तीन वंसों की हम लोगों ने बात किया होगा और असकंद गुप्त असकंद गुप और कितने लोगों के नाम होंगे तो याद रखेगा यह सासक से संबंधिद बाते होंगी लेकिन यह इनके सासक नहीं जाके बनवाते हैं बलकि इनके राज्यपाल इस कारे को मुस्तैद होके करते हैं तो यहाँ पर बात आगे आएगी कि जब हम लोग चंदगुप्तिक मौरे की बात कर लिए असोक की बात कर लिए रुद्रदामन की बात कर लिए और असकंद गुप्त की बात कर लिए तो यहाँ पर हम लोगों ने देखा होगा कि यह राजवन्स क्या होगा मौरे राजवन्स यह शक और यह गुप्त और यहाँ पर हम लोग उन राज्यपालों के भ तु शास्व, सुवीशाक, चक्रपालित, तो एक तरफ हम लोग वन्स की बात कर ले, एक तरफ हम लोग शाशक की बात कर ले, और एक तरफ हम लोग राज्यपाल की बात कर ले, और हम लोग किस की निर्माण की बात कर रहे हैं, हम लोग सुदर्शन जहील की बात कर रहे हैं, हम लोग सुदर्शन जहील की बात कर रहे हैं, या कहां पर है या सौरास्ट में है, इस पर सरप्रथम लेक किस ने लिखवाय था, तो सरप्रथम संस्कृत में यह लेक है, यह संस्कृत में लेक है, और गुप्त काल में भी संस्कृत को लिखा जाएगा, लेकिन गुप्त काल की संस्कृती और इस काल की संस्कृत में थोड़ा सा अंतर होगा, तो कभी-कभी बात चक्रपालित की भी आती है, तो याद रखना चक्रपालित का पिता पर्णदत है, पर्णदत है, तो पर्णदत पिता है, पर्णदत पिता है, जिसने अपने पुत्र क वो यहां का राज्यपाल बनाया था। तो कभी-कभी अगर पूछ लिया चक्रपालित के पिता का नाम क्या था? पनदत था? तब पर भी। और कभी अगर चक्रपालित न देके पनदत को पुझा क्योंकि पनदत के मातहत है चक्रपालित। इन बातों को बिटा बड़ा ध्यान से देखना तब जाकी आपका एक क्वेस्चन्स होता है। और इस पर कभी भी क्वेस्चन्स बनेंगे तो आप क्या करेंगे? आप सठीक अपना जवाब दे पाएंगे। फिर हम लोगों के पास बात आती है। सोहगवरा और महास्थान सोहगवरा और महास्थान सोहगवरा गोरखपूर में है और महास्थान बंगाल में महास्थान तो याद रखना यह प्रस्तर पर है यह प्रस्तर पर है और यह तामर पर लिखा गया लेख है या ताम्र पर लिखा गया लेख है और सरप्रथम PDS प्रणाली आप लोगों को देखने को मिलती है PDS का मतलब क्या होता है बिटा PDS का मतलब होता है पब्लिक डिस्टिबूशन इसी को रासनिंग प्रणाली भी कहा गया इसी को सार्वजनिक वितरण प्रणाली कही जाती है कुछ भी वह पूछ लेगा 12 वर्षी अकाल पड़ा था प्रजा की भलाई के लिए और आप एक चीज़ देखेंगे अर्थ सास्त्र में अर्थ सास्त्र कल्यान कारी राजी की बात किया गया है और कल्यान कारी राजी की बात या बीसमी शब्द के शब्द है लेकिन सोचिए उसकी थीम क्या थी अर्थ सास्त्र की तो अर्थ सास्त्र का मूल उद्देश्य क्या है सर्व कल्यान कारी राजी की अस्थापना करना राजा निरंकुस नहीं होना चाहिए राज्य साध्य होना चाहिए केंद्री कृत प्रणालियां है लेकिन केंद्री कृत प्रणाली होने के बावजूद भी मंत्री परिशद है बीना मंत्री परिशद के राजा निरंकुस नहीं होगा वह जनता के हित में होगा जब इतनी सारी बाते मिल रही है और आप यह कहिए कि भारत को राजनित की जानकारी नहीं थी भारत को इतिहास की जानकारी नहीं थी अभी आप लोगों ने देखा होगा संशद से बाहर अभी तमाम तरह के लोगों की भी बाते आई, वर्तमान में जो हम लोगों के प्रधान मंत्री हैं, नरिंद्र, दामोत, दाश्मोदी, उन्होंने कहा भारत लोक तंत्र की जननी है, आज देख रहे हैं, यह किसी वन्स और राजवन्स से संबंधित नहीं था, किसी राजवन्स से संबंधित नहीं लेकिन चानक की जैसा गुरु अपनी राजिनितिक सूजबूज द्वारा मगद की सत्ता पर बैठा हुआ घनानंद जो निरंकुस और अत्याचारी है उसे समाप्त करके राजगदी पर बैठाते हैं लेकिन जब हम लोग बौध काल में जब बात करते हैं हम लोग महाजनपदों में जब बात करते हैं तो वहाँ पे वज्जी और मल गणराज्य ब्योस्थाएं हैं वहाँ पे जो मत दिये जाते हैं उसके लिए छंद शब्दाएं हैं वहाँ पे सलाखायों की बात की गई हैं वे अलग-अलग कलर की अलग-अलग छड़ियां होती थी क्योंकि हर लोग पढ़े लिखे नहीं थे भारत में जब हम लोगों का 1947 में देश जब आजाद होता है तो उस समय भी समस्या क्या थी कि भारत के लोग जादे से जादे पढ़े लिखे नहीं थे मुश्किल से 30-35% जनसंख्या पढ़ी लिखी थी और 65-70% जनता को अच्छर ग्यान भी नहीं था और भारत लोग तंत्रक में आगे बढ़ना चाहता था तो उसके लिए चुनाव होंगे तो चुनाव में जब वह पढ़ी नहीं पाएगा कि हमारा प्रत्यासी कौन है तब लोगों ने कहा कि वह प्रत्यासी को तो नहीं पहचान पाएगा लेकिन उस प्रत्यासी का अगर एक निस्चित चिन्ह बना दिया जाए तो सोच लीजिए भारत में चिन्ह की जरुवत पड़ी किसी को ताला मिला, किसी को चा भी मिली लेकिन ऐसा नहीं जो किसी धर्म से संबंदित हो नहीं अगर छाता मिला, तो उसमें भी धर्म निर्पक्षता है चाए हिंदू हो, चाए मुस्लीम हो, चाए सीख हो, चाए इसाई हो सब छाता लगाएंगे अगर कमल का अगर पुष्प है तो कौन ऐसा है जिसे पुष्प अच्छा नहीं लगता है हाथ का पंजा चुनाव चिन हुआ हाथी हुई, साइकल हुई या सारे एक ऐसे हैं जिससे ब्यक्ति जुडा हुआ है देख रहा है भाई हाथी को हम गणेस के रूप में पूजते हैं इसलिए कि वहाँ पर भी प्रकिर्तिया वन जीव संडक्षण की बात लोग सोचते थे और आज उसके लिए हम लोगों ने अधिनियम बनाया है तो ये हारिजंटल हुई आप लोगों की तयारी कि इन चीजों को भी जानना होगा तो लोगतंत्र की बातें गणराजी की बातें जो वहाँ पर थी वह या समस्या यहाँ पर भी थी तब वहाँ पर छडियों की बात होती थी और आप PDS प्रणाली की ही बात देखते हैं तो यह तो हो गई सबसे पहले सारवजनिक प्रणाली की तो यह हम लोगों को जब लेख मिल रहे हैं तो आप लोगों को सोचना चाहिए क्या इसके पहले जो राजसत्ताएं थी भले उनके लेख न मिले हो क्या यह प्रणालियां अचानक बनी होंगी नहीं कोई भी व्योस्था अचानक नहीं बनती है वह अपने चरम पर पहुंचा है उसके पीछे एक क्रमिक भीकाश है और जहां पर क्रमिक भीकाश हो वही विज्ञान है जो भीकाश है वही विज्ञान है हम उस आदिम ब्योस्था से हम उस प्राकिर्तिक अवस्था से हम लोग किधर निकलते हैं इस आधुनिक युग की तरफ तो आप सूच सकते हैं कि 322 इसापुर से लेके अगर हम लोग 2030 की अगर बात कर रहे हैं तो आप देख सकते हैं लगभग 2400 वर्ष पहले अगर यह ब्योस्थाएं थी तो आज आप लोगों ने देखा होगा COVID-19 में कोरोना में कि रोग से ब्यक्ति मर गया होगा लेकिन जो गौर्मेंट की पब्लिक डिस्टिबिशन सिस्टम था कहीं न कहीं वह जीवन को बचाने में काम्याब रहा नहीं तो रोग से तो लोग मरते भूख से मौते सुरू हो जाती हैं तो कहीं न कहीं इस जन्संख्या को बढ़ान बचाने के लिए यह ब्योस्थाएं तो ये नहीं है कि कोई ब्योस्था आज की गुवर्मेंट अचानक कर दे रही है नहीं वह पीछे ब्योस्थाएं जो है उसी का आज क्या है चरम आज तकनीक है मैं खड़ा हूँ और दुनिया के कोने कोने तक अपनी बात को अपनी आवास को मैं रख रहा हूँ यह भी अपने में बहुत बड़ी बात है अगले पॉइंट्स पर हम लोग आएंगे विटा कि यह तामर में है यह प्रस्तर में है और इस पर जो तामरका है इस पर क्या है अननागार बने हुए है कि यहा से ब्योस्थाएं होंगी और हम लोग अभिलेखों में जब बात करते हैं तो हम लोग बिन्दुशार के बाद हम लोग अशोक तक पहुंचते हैं और अशोक के जब हम लोग अभिलेखों की बात करते हैं तो वहाँ पर तो अभिलेखों की एक लंबिन दास्तान है कहीं ब्रिहद सिला लेख है तो कहीं लगु सिला लेख है कहीं ब्रिहद अस्तंभ लेख है तो कहीं लगु अस्तंभ लेख है कहीं गुहा लेख है तो कहीं प्रिठक लेख है कहीं लेख हीन अस्तंभ है तो कहीं लेख सहित अस्तंभ है ये हमारे लिए समस्या खड़ी कर देती है कि आखिर हम इस चीजों को पढ़ेंगे कैसे हम इस चीजों को समझेंगे कैसे दूसरी बात है चैतियों की बात आती है इस्तूपों की बात आती है मुर्तियों की परंपराएं यहां पर सुरू हो जाएंगी जैसे कालसी में एक हाथी है मौरे काल की है जैसे लग रहा है कि वह किसी गुफा से बाहर निकल रही हो और उसके पैरों के बीच में गज़त में लिखा है लेकिन अगर हम लोग मूर्तियों की अगर बात कर दें तो हम लोग प्रागयती हाशिक काल में जाएंगे प्रागयति हाशिक काल में जाएंगे और प्रागयति हाशिक काल में आप देखते हैं प्री हिस्टोरिकल एज है जो पासान काल है फिर प्रोटो हिस्टोरिकल एज होगा जिसमें आपके हडपा शभ्यता आएगी वहीं पर बैदिक शभ्यता आएगी फिर हिस्टोरिकल ले जाता है तो जो प्री हिस्टोरिकल है उसमें भी हम लोग पूरा पाशान काल की बात करते हैं, मध्य पाशान काल की बात करते हैं, नौ पाशान काल की बात करते हैं, पूरा पाशान काल को भी हम वर्गों में डिवाइट करते हैं, निम्न पूरा पाशान मद्ध पूरा पाशान, उच्छ पूरा पाशान, उच्छ पूरा पाशान के काल के बाद मद्ध पाशान काल आता है, तो उच्छ पूरा पाशान काल में हम लोग सबसे पहले मुर्ती देखते हैं, उच्छ पूरा पाशान काल में हम लोग सर पर्थम हम लोग मुर्ती देखते है लोहदा नाला और नोहलदा नाला कहां पर यह इलाहबाद में है प्रियाग राज है और यहां पर आप देखेंगे इस तरह की आप लोगों को एक हड़ी का ऐसा हड़ी का इस तरह का हम लोगों को मिला है और इसको लोगों ने कहा कि यह अस्थी मात्र देवी की मूर्ती है यह क्या है अस्थी मात्र देवी की मूर्ती है मात्र देवी की मूर्ती है मात्र देवी की मूर्ती है फिर आप देखते हैं हड़पा काल में भी मूर्तियां बनना बनना सुरू कर देंगी, फिर आपके मौरे काल में भी मूर्ती बनना सुरू कर देगी, क्या इन मूर्तियों से संबंधित आपके लेक्चर सीप और TGT, PGT में क्वेस्टन्स नहीं आ रहे हैं, आ रहे हैं बिटा, तो आपको इस हिसाब से भी अपनी रणिनीत बनानी होगी, आपको तयारी करनी होगी, अब वह बात अलग है, कि हम अगर हडपा पहरते हैं, तो हम किवल हडपा में ही डूब मरें, हम बैदी काल पढ़ रहे हैं, तो उसी में डूब मरें नहीं, आप टेंडेंसी बदल दीजिए, समय बदल रहा है, अगर समय की हिसाब से नहीं तो समय आपको परिशान कर देगा, समय कहेगा, कि देखो तुमने हमको बरबात किया, आज हम तुमको बरबात करने के लिए आतुर है, तो यह निर्णय आपके हाथ में होगा, और कहा जाता है, कि किसी की इनलसिस आप एकाद वीडियो में नहीं कर सकते हैं, हो सकता है कि उसका कोई ताफिक बहुत उसकी पकड़ हो, पढ़ाया और आप उसके फंस गए, तो नहीं, जो बिश्वास होता है वेटा, वह सब्दों में नहीं, वह बातों में नहीं, वह आँखों में दिखता है, अगर बिश्वास देखना हो, तो क्रिश्णा सर की कि क्या इसकी बातें हमको अपने लक्ष तक ले जाएंगी कि अन्य की तरह शब्द जाल में फसा के हमें वुसी जगह रख देंगी जहां पर हम पहले से ही मौजूद थे। शोषण हुआ उससे बचने के लिए आप स्वम निर्णे लेंगे और एक निर्णे पूरे जीवन को बदल देता है। पस्चाताप जीवन का आधार न बने इसलिए आप अग्रशर होकर पस्चाताप को लात मारो और बढ़ो अपने उन लक्षों के लिए जिसके लिए आप स्वम पैदा हुए हो। तो आप देखेंगे कि इस तरह टेंडनसी होगी इन क्वेस्चनों की अगले पॉइंट्स पे हम लोग आते हैं। अगले पॉइंट्स में हम लोग आते हैं। ब्रिहद शिलालेख ब्रिहद शिलालेख तो जब ब्रिहद शिलालेख होगा तो आप लोग ने देखा होगा कि 14 ब्रिहद सिलालेखों की बात होती है। तो 14 ब्रिहद सिलालेख का मतलब नहीं हुआ कि 14 बड़े बड़े ब्रिहद सिलालेख नहीं। 14 ब्रिहद सिलालेखों का मतलब है कि यह आठ हस्थान से मिले हैं। यह आठ हस्थान से मिले हैं। इसमें प्रसाशन से संबंधित बाते हैं। संबंधित बाते हैं और इन पर एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नव, दस, इग्यारह, बारह, तेरह, और चोधा लाइने हैं इस पर चोधा बाते हैं और इन चोधा बातों को आप लोग जानना पड़ेगा यह चोधा बाते हैं किस तरह की तो हम लोग जब टाफिक वाइज आएंगे तो इन पर हम लोग ब्रिहत बात करेंगे कि जैसे कलिंग का युद्ध कब हुआ था, किस लेख में है तो आप देखते हैं 279 में वह गद्धी पर बैठता है और राज़ा भी सिक के या राज़ा भी सिक का डेट है और 273, 79 के बाद 70, 71, 72, 73 तो 4-5 वर्स उसको लग गए थे अपने भाईयों को शमाप्त करने में तो 273 में तो वह गद्धी पर बैठ गया लेकिन राज़ा भी सिक करवाना आशान नहीं था क्योंकि असोक के 101 भाई थे कहा जाता है कि 100 भाईयों का इसने हत्या करवाया और खुद गर्ती पर बैठा आठमे वर्ष राज़ा भी सिक के आठमे वर्ष कलिंग का युद्ध होता है कलिंग का युद्ध होता है और आप देखेंगे 261 ही सापुर तो आपके लिए 273 इसापुर भी डेट जाननी होगी 279 भी जाननी पड़ेगी तब आप आठमे वर्ष की बात करेंगे जैसे लुम्बनी की यात्रा वह कब करता है 20 वर्ष बात करता है तो 279 में से 20 क्या करेंगे घटा देंगे 249 इसापुर्व लुम्बनी की यात्रा किया था 20 में वर्ष तो सोचो कि जब लुम्बनी की यात्रा कर रहा है बौद धर्मों तक जा रहा है तो कलिंग युद्ध के बाद ही उसने बौद धर्म स्विकार किया था लेकिन बौद धर्म को उसने अभिलेखों का अपने प्रशाशन का आधार नहीं बनाया यह बात याद रखना कहीं पर भी उसके अभिलेखों में यह बात नहीं मिलती है कि अशोक ने बौद धर्म स्विकार कर लिया था लेकिन बौद धर्म वह स्विकार किया था यह बातें और ग्रंथों में मिलती है इसी के समय असोग के समय तीसरी बद्ध शंगीत भी हुई थी जहां पर मज्छांतिक, मज्धिम, रच्छित, धर्म रच्छित, महाधर्म रच्छित, सोन और उत्तरा, संग मित्रा और महिंद्र नत्रत्तो करता बनते हैं लंका तक, बीदेशों तक आपके बहुत धर्म भारत से बाहर निकलता है यहां पर भी एक बात और आप जानते रहेंगे कि हिंदु धर्म वैश्विक धर्म नहीं है लेकिन बहुत धर्म वैश्विक धर्म है जैन धर्म वैश्विक धर्म नहीं है वह भारत में ही है लेकिन बहुत धर्म वैश्विक धर्म है इसाई धर्म वैश्विक धर्म है इसलाम धर्म वैश्विक धर्म है तो वैश्विक धर् हैं तो आप यह बात जानते रहेंगे कि क्या कंडिशन्स होगी तो जब कलिंग का युद्ध होगा विटा तो आप देखेंगे तेरहमें और आप अगर इसको अगर तीर और धनुस बना लें तो तेरहमा अभिले कहेगा कि कलिंग युद्ध कहा हुआ था अब हम लोग आठ अस्थानों की अगर बात कर लें मिटा हम लोग आठ अस्थानों की बात कर लेंगे और प्रसासन से संबंदिद बात है ब्रिहद स लगु सिलालेग की बात होती है और लगु सिलालेग की बात होती है तो बड़ी-बड़ी चटानों को क्या कर देता था तरास्ता था और उन पर 14-14 बातें लिखवाता था यही ब्रिहत सिलालेग का लाते थे यह प्रसासन से संबंदित बाते थी और जो लगु सिलालेग थे उ साधवे साधवे सचे सोचे माधवे साधवे चा तो इन तरह की बात आप देखेंगे किम्चु धम्म धम्म क्या है प्रस्ण अपने करता है कि धम्म क्या है दया होनी चाहिए दान होना चाहिए बहुतों का कल्यान होना चाहिए सचे सोचे सचाई होनी चाहिए पवित्रता होनी चाहिए मधुरता होनी चाहिए साधुता होनी चाहिए यही धर्म है सोचो धर्म को कितना सुन्दर तरीके से एक्स्प्लेन करता है और जन जन तक उसके उद्देश्यों को बताने में इतना सफल हुआ कि आज कोई भी धर्म उस पराकास्था को नहीं छूपाया जिस आत्मेता और पराकास्था के साथ असुक खड़ा था ऐसा धर्म होना चाहिए जहां पर एक धर्म दूसरे धर्म की नफरत की सिकार हो रही है लेकिन धर्म नहीं मारा जा रहा है ब्यक्ति मारा जा रहा है ऐसी कुटिलताओं को समाप्त करना चाहिए और फिर हमें उसी रूसों की बात करना चाहिए कि बैक टू नेचर असुक के उन उद्देश्यों को अस्थापित करने की बात है तब एक अच्छा जीवन जिया जा सकता है जहां पे सांती सुरच्छा न्याय मिल सकती है अन्यथा नहीं जन संख्या बढ़ती जाएगी जमीन के खंड छोटे छोटे होते जाएंगे संसाधन कम होते जाएंगे राच्छसी प्रवर्तियां बढ़ेंगी अन्य न मिलने पर एक दूसरे को खाने के लिए आदमी आतुर होगा और नहीं तो COVID-19 जैसी अगर महमारियां अगर आती रही तो माल्थास की वही बातें पुना तुहराई जाएंगी कि देखो अगर आप संतुलन नहीं बनाएंगे तो प्रकृति संतुलन बनाएगी लेकिन जब प्रकृति यहां की परिष्थतियों को संतुलित करेगी तो उसमें चितकार जादे होंगे मौतें जादे होंगी तो उससे निपटना होगा और अच्छी बातों को आधार बनाना होगा नहीं तो रूस जैसा ब्यक्ति यूक्रिन जैसे छोटे से देश पर एक साल से बंबार्डिंग करता रहेगा और कोई दुनिया ये नहीं कहने जाएगी कि रूस बलादमीर पुतिन आप क्यार क्या रहे हो आपका सान इतना बड़ा हो गया किस धर्ती और मानोता से बढ़के आपकी शान है लेकिन यूक्रिन किसके सपोर्ट पे खड़ा हो गया दूसरी महासक्ति अमेरिका पीशा कौन जा रहा है ये यूक्रिन बरबाद कौन हो रही है या धर्ती तो आप धर्ती पर कहीं पर भी बम गिराते हो तो आपको गिराने का हक नहीं है क्योंकि जिस भूखंड को आप कहते हो कि या अमेरिका है या रूस है कोई ऐसी सक्ती पनपनी चाहिए जो कहे कि यह समूचा पृत्वी एक है इस पर परमाण हथियाद नहीं बनने चाहिए परमाण बम नहीं गिरने चाहिए ऐसी ब्योस्थाएं तो वही होगा जहां पर कृष्णा आएंगे मानों की बल्क बूते की बात नहीं है क्योंकि जिसके पास सक्ती है सामर्थ है इस बिज्ञान ने राक्षस बना के रख दिया है और या तो असोक की तरह कलिंग युद्ध के बाद उन हत्याओं का प्राश्चित करे तब कुछ हो सकता है अन्यता किवल बातें कहने के लिए रह जाएंगे और तब तक सब कुछ नास हो गया होगा तो ये इतिहास हम लोगों को दिखाता है कि किवल ब्रिहत सिला लेख नहीं है या ऐसे लेख नहीं है कि किवल चटानों पर लेख दिये गए और इतिहास के इस्टूडेंट को किवल पढ़के और उसको ट्रिक कर लेना है नहीं इतिहास के उन शब्दों को उस वहुद घोषणा होनी चाहिए कि जनजन के कानों तक वह बाते पहुँचिनी चाहिए यह उद घोषणा थी अशुक की अशुक की उस अंतरात्मा के साथ इसको पढ़िए और आगे बढ़िए तब ही आपका भी कल्यान है हमारा भी कल्यान है और जिन बच्चों की जीवन को अपने हाथों में लेंगे उनका भी सर्व कल्यान होगा आप देखेंगे एक 11, 12 और 13 को यह मिटा देता है और इस पर केवल एक लेख लिखता है इस पर केवल एक लेख लिखता है इसी को हम लोग प्रिथक लेख कहते हैं प्रिथक लेखों की संख्याएं देखो विटा आठ, नव, दस, इग्यारह और बारह तो प्रिथक लेख दो अस्थानों से मिलेंगे धौली और जौगड धौली और जौगड पाकिस्तान में दो हैं मान्सहरा और सहबाजगर ही कालसी कालसी उतराँ चल, उतराखंड एर्री गुड़ी आंधा प्रदेश और आपका सौरास्थ होगा गिरनार मांसेहरा होगा साहवाजगड़ी होगी धौली जौगड़ एर्री गुड़ी होगा एक और अस्थान होगा बिटा सोपारा होगा महारास्था में एक दो तीन चार पांच छे साथ आठमा स्थान लेख लेना सोपारा सोपारा महारास्थ में महारास्थ में लेकिन इसमें जो प्रस्ण पूछा जाएगा कि चोदह ब्रिहत सिला लेख कहा नहीं है तो धौली और जौगड़ आपके बनेंगे धौली और जौगर बनेंगे धौली और जौगर बनेंगे यही questions आएगा तो आप कहेंगे कि सर इसको 14 व्रिहत सिला लेखों में क्यों रखा गया है तो एक बात याद रखना जो तेरहमा अभिलेख है वह सबसे बड़ा अभिलेख है और जो पृधक लेखा है इसमें वह यहां की जनता को मनें या जब धौली और जौगर में उडिशा में वह कलिंग में हत्याइं करवाया है और वहां पर फिर उन हत्याओं की बात करेगा कि हमने तेरह कलिंग का संतान के कल्यान की बात सोचता है उसी तरह मैं असोक इस प्रजा के मंगल की कामना करता हूँ और यहां के प्रजा मेरी संतान है संतान है यह प्रशन पूछा जाता है और यही क्या हो जाता है प्रिथक लेक कहलाता है प्रिथक लेक तो प्रिथक लेक कहां से मिलता है प्रिथक मिलेंगे इसके आगे और इसी जोरदार लहजे के साथ तब तक के लिए आप लोगों को धेर सारी सुब काम नाए बेस्टाफ लग्ट